मित्रों, मधुमक्खी का घर में छत्ता बनाना, आपके घर में आकर बैठना हमें कुछ संकेत देता है। वो हमें कुछ बताना चाहती हैं। वो संकेत अच्छे भी हो सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा बुरे भी। आइए इस छोटे से video में हम जानेंगे मधुमक्खी आपके घर में छत्ता बनाकर हमें क्या संकेत देना चाहती हैं। नंबर एक, मित्रों, अगर मधुमक्खी ने आपके घर के उत्तर दिशा में छत्ता बनाया है तो ये बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। स्वयं माता लक्ष्मी आपके घर पर पधारी हैं। छत्ता बनाने के बाद जो भी नया काम आप करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। अटका पैसा आपको मिलने वाला है। इसको बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। नंबर दो, मित्रों, अगर मधुमक्खी आपके मुख्य दरवाजे पर छत्ता बनाती हैं तो इसे खतरे की घंटी माना जाता है। इसे एक बुरा संकेत माना जाता है। कोई बड़ी परेशानी, कोई बड़ी समस्या आपके घर पर आने वाली है। बचने के लिए हनुमान चालीसा का पाठ करें। मित्रों, मेरे पास बहुत सारे सवाल आते हैं कि क्यों अगर आपके घर पर मधुमक्खी का छत्ता है तो क्या हम इस छत्ते को हटवा सकते हैं, ये सही है या फिर गलत? तो वेदों और पुराणों के अध्ययन के बाद किसी भी जीव और जंतु को परेशान करना पाप माना जाता है। लेकिन ऐसा माना गया है, अगर मक्खियां आपके घर पर किसी भी व्यक्ति को परेशान कर रही हैं, आपको डंक मार रही हैं, आपको काट रही हैं, आपको उनसे डर लग रहा है, तो आप किसी भी एक्सपर्ट व्यक्ति को बुलाकर उसे हटवा सकते हैं। इसमें आपको कोई पाप नहीं लगेगा। लेकिन जो मक्खियां वहां पर मरेगी उसके लिए आपको कुछ पश्चाताप करना पड़ेगा। आपको हनुमान जी के मंदिर में जाकर भगवान को चोला चढ़ाना पड़ेगा, सिंदूर लगाना पड़ेगा और हनुमान जी की भक्ति करनी पड़ेगी। हनुमान जी से प्रार्थना करनी पड़ेगी, हे प्रभु, मेरे हाथों से जिन मक्खियों की मृत्यु हुई है उनकी आत्मा को शांति प्रदान करे, शांति प्रदान करे।